हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज की लेटेस्ट कॉम्पिटिटिव एग्जाम और जॉब अपडेट बताऊंगा, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आप लोगों को आज मैं आपको बीपीएससी और BSSC CGL 3 और भी अन्य खबरें बताऊंगा। तो सबसे पहले BSSC CGL 3 की चर्चा करते हैं कि तो स्कूलों का बहुत सारे लोग कह रहे थे कि सेंटर ने, स्कूलों का सेंटर जहां तक पता चला है कि आ गई है आप लोगों को 26 और 27 नवंबर को ही परीक्षा। मैं बार बार इसलिए बता रहा हूँ कि जिस तरह से कोई हलचल नहीं है तो बहुत सारे छात्र सोच रहे हैं कि परीक्षा नहीं होगी, एकदम गलतफहमी में न रहे, परीक्षा होगी आपकी और कोई बाधा भी नहीं है फिलहाल कि आपको सेंटर मिलने या ये सब का कोई प्रॉब्लम नहीं है ना। नगर निकाय चुनाव हो, एक था कि नगर निकाय चुनाव होगा तो इसमें देरी होगी, अब ऐसा कुछ भी नहीं है। इसीलिए आपको 26 और 27 नवंबर के तैयार रहें। अब वो ज़माना लद गया कि डेट बढ़ेगी ये सब सोचना। तो आप लोग मैथ रीजनिंग जो भी प्रैक्टिस कर रहे हैं, प्रैक्टिस सेट से ज़्यादा करें, थोड़ों पर थोड़ा सा वही विषय पर ज़्यादा ध्यान दें जिस पर है जो कि बहुत ज़्यादा वीक हो, और सेट प्रैक्टिस जिस विषय का पोर्शन का ज़्यादा वीक हो, जैसे मैथ्स वीक हो या रीजनिंग आप प्रैक्टिस नहीं करते। मैथ रीजनिंग जनरली अगर किसी से आप पूछिएगा तो लगभग लोग कहेंगे मेरा तो बहुत अच्छा है, मेरा ठीक ठाक। लेकिन ये ठीक ठाक वाले और अच्छा है तो उससे कोई लेना देना नहीं, आपने पिछले परीक्षाओं में कितना किया नहीं किया, आप जितनी प्रैक्टिस में, क्योंकि कोई ना कोई है जो कि आप प्रैक्टिस बहुत सारे लोग कर रहे हैं, तो लापरवाही बिल्कुल नहीं बरतें। साइंस पर फोकस करें क्योंकि उसके भी मार्क्सेज हैं अच्छे, 25 से 30 प्रश्न हैं जो कि उसमें आते हैं। और मैथ और जो साइंस सिलेबस वो फिक्स्ड नहीं है कि 15 मैथ रहेंगे कि 35 साइंस रहेंगे कि 35 मैथ रहेंगे, दोनों मिलाकर कंबाइंड है, कहीं नहीं लिखा हुआ है कि पंद्रह पच्चीस मैथ होंगे और 25 साइंस होंगे। और जीएस का जहाँ तक सवाल है उसमें भूगोल के रहेंगे, सिविक ना ये भारतीय राज्य व्यवस्था के रहेंगे, अर्थशास्त्र के क्वेश्चन रहेंगे, तो ये सब जो अलग है वो ज़्यादा प्रश्न है। और कुछ जो ऐसे प्रश्न रहेंगे जो समान ज्ञान स्पेशल रहते हैं, जैसे किसी देश के संसद का नाम पूछे जाएंगे या कुछ के, तो वो उतने आसान नहीं रहे, करेंट अफेयर्स उसमें पूछे जाएंगे। तो आप लोग है जो कि जितनी सेट प्रैक्टिस करेंगे और स्कोर बोर्ड को है जो कि जो आप बनाते हैं वो फुल्ली है जो कि 150, और बहुत सारे लोगों को C G B S S C C G L three में इसलिए पसंद है क्योंकि बिहार में जो परीक्षाएँ होती है वो अगर सेंट्रल एस एस सी को छोड़ दे तो वो ऐसी परीक्षाएं बहुत कम मिलती है बिहार की जो तैयारी करते हैं, क्योंकि उसमें दरोगा की हो गई या जिसमें थोड़े बहुत मैथ और रीजनिंग रहते हैं, लेकिन यहाँ 50% लगभग इसको मैथ और तो समय के कारण है जो कि बहुत लोगों का रिजल्ट है, इसलिए आप लोग जो कि इस लापरवाही बना रहे कि परीक्षा नहीं होगी होगी। उसके बाद सी डी पी ओ की मुख्य परीक्षा है जो कि 8 और 9 नवंबर को, उससे पहले आपको अड़सठवीं बी पी एस सी भी है जो कि आ जाएगी क्योंकि 3 तारीख को मीटिंग है, उसके बाद 2-3 दिनों के अंदर विज्ञापन। तो सी डी पी ओ की जारी कर दिया गया, 8 और 9 नवंबर को होगा, मंगलवार के दिन है जो कि समान हिंदी का पेपर होगा। उसके बाद दूसरी पाली में जो कि प्रथम पत्र समान अध्ययन का और वैकल्पिक विषय होगा दूसरी पाली में, वेबसाइट पर जारी होगा, एक सप्ताह पूर्व है जो कि कर दिया जाएगा। और 320 केंद्रों पर आयोजित किया गया था, छियानवे हज़ार आठ सौ चालीस अभ्यर्थी, आठ सौ तिरासी अभ्यर्थी सफल हुए थे। दो सौ सतासी वैकेंसी है जो कि इसमें है।
और क्या है, एसएससी की कंबाइंड ग्रेजुएट टीयर वन की परीक्षा की है जो कि एक दिसंबर को इसकी तिथि घोषित कर दी गई। बिहार से हजारों परीक्षार्थी इसमें शामिल होते हैं। एसएससी की ओर से इकतीस अक्टूबर 2022 को नोटिस के अनुसार कंबाइंड ग्रेजुएट टीयर वन 2022 का एक दिसंबर 2022 से तेरह दिसंबर तक किया जाएगा। यानी एसएससी सीजीएल में 2022 की परीक्षा में दिसंबर महीने में आयोजित की जाएगी। वहीं आईएमडी साइंटिफिक असिस्टेंट का 2022 का 14 दिसंबर से 16 दिसंबर तक का। एसएससी अपने नोटिस स्पष्ट किया गया परीक्षा से समय समय पर और गाइडलाइन पर नियमित, मतलब ये जो परीक्षा है वो आपकी वो दिसंबर में है जो कि आयोजित होगी और एक दिसंबर से तेरह दिसंबर तक है जो कि ये परीक्षा होगी। तो नवंबर में आपको B S S C C G L और central S S C C G L, अगर दोनों की तैयारी वो भी मन लगा कर करते हैं तो आपके लिए मैथ और रीजनिंग है जो कि, क्योंकि उसमें भी क्वेश्चन है जो कि रहेंगे ही, पच्चीस क्वेश्चन जो है आपको मैथ और रीजनिंग के, तो ये आपके लिए बहुत बेहतर रहेगा कि दोनों परीक्षा को लगभग पहले B S S C C G L three और S S C C G L date भी क्लियर कर दिया गया, तो ये अच्छी खबर है। उसके बाद आते हैं दूसरी खबर पर। दरोगा की क्या हाल है, बिहार दरोगा में वर्दी का बल मिला, फ्रंटलाइन जिम्मेदारी नहीं मिली है। और राज्य में पुलिस फोर्स की महिलाओं के सिपाही में रैंक में छब्बीस दशमलव आठ, ए एस I में तीन दशमलव पाँच तथा दरोगा रैंक में सोलह दशमलव दो फीसदी भागीदारी है। मतलब इसको पैंतीस प्रतिशत करना, लेकिन ये धीरे धीरे होगा क्योंकि पहले तो सिर्फ ये फिक्स नहीं था कि महिलाओं का आरक्षण होगा, तो धीरे धीरे जो कि बढ़ रहा है महिलाओं को। महिला सिपाही में जो कि सबसे ज़्यादा ए एस I में आपका ये साढ़े तीन के हो गए क्योंकि प्रमोशनल है, प्रमोशनल में कौन है अभी भी है जो कि पुरुष ही ज़्यादा है, इसीलिए ये कम है। तो ये जो है बिहार को नहीं मिली महिला महिला डीजीपी की भी चर्चा, मात्र ग्यारह थानों में महिला थानेदार, रेंज महिला विहीन। बिहार में चालीस महिला थाना सहित करीब ग्यारह सौ सत्तर सक्रिय थाना ओपी हैं, इनमें उनचास सौ सतासी महिला पुलिसकर्मी हैं, इनमें सात इंस्पेक्टर छः सौ सतासी है जो कि दरोगा और है जो कि पंचानवे ए एस I, तैंतीस हवलदार तथा इकतालीस सौ पैंसठ महिला सिपाही। सामान्य ग्यारह सौ तीस थानों मात्र ग्यारह महिलाओं को ही थानेदार, मतलब महिलाओं को जो है थानेदारी जो है ग्यारह महिलाओं को ही दिया गया है। और ये कहा जा रहा है कि किसी ने नहीं देखा कि महिला सिपाही को वाहन चलाते हुए महिला। और यहाँ पर है बिहार में वर्तमान में पच्चीस हज़ार एक सौ आठ महिला पुलिस बल है जो कि अभी काम कर रहा है। पूरे देश में है जो कि महिलाओं का प्रतिशत बिहार सबसे आगे, महिला थानाध्यक्ष का प्रतिशत भी है जो कि चार दशमलव छः फीसदी हो गया। मतलब परंपरागत सोच से बदला है। पहले था कि ये सब पुलिस वाला जो नौकरी है वो रेडेस्ट लोग जो है वो ऐसा नहीं है। बिहार सरकार ने प्रयास किया है और बहुत अच्छी पहल है कि भेदभाव है जो कि घटता जा रहा है।
उसके बाद आते हैं बिहार से ही है, आईटीआई अगर आप करते हैं तो आईटीआई पास छात्रों देश विदेश में भी नौकरी है जो कि मिलेगी, जहां पर छात्रों का चयन श्रम संसाधन के मांग एजेंसी करेगी। नए सत्र के छात्रों को इसका लाभ है जो कि मिल सकेगा। और ये जो प्लेसमेंट में जो दिक्कत होती थी, छात्रों को बेहतर नौकरी नहीं मिल पाती, छात्रों को परेशानी दूर करने के लिए सेल का गठन किया गया है। वहीं आईटीआई छात्रों की मांग देश विदेश में, इसी मांग को देखते हुए सरकार ने यह निर्णय लिया है। और एक सेल बनेगा, प्लेसमेंट के बाद छात्रों का रहेगा रिकॉर्ड रहेगा, आईटीआई पास होकर निकलने वाले छात्रों का प्लेसमेंट कहाँ होता है, उनको रोजगार मार्गदर्शन संस्थान की गई पहल का पूरा रिकॉर्ड। फिलहाल ऐसे छात्रों का भी कोई रिकॉर्ड विभाग के पास नहीं है, लेकिन अगले सत्र में से प्लेसमेंट के बाद उन्होंने वहाँ ज्वाइनिंग किया या नहीं, इसका रिकॉर्ड भी सेल के माध्यम से रहा। बेहतर कंपनियों को में मिलेगा रोजगार। तो अभी आईटीआई के पास सबसे पहली पसंद कौन सी है, तो रेलवे है। आपको वही ड्राइवर, टेक्नीशियन, ये सब की जो भर्ती होती है वो है। उससे ऐसे में इन छात्रों को पढ़ाई रोजगार जोड़ने के लिए काम विभाग करेगा। श्रम संसाधन निजी आईटीआई से सुविधा बढ़ाने का दिशा निर्देश भी दिया है। मानक संस्था प्रैक्टिकल भी बढ़ाने का मतलब ये जो है, पहले क्या होता था कि प्लेसमेंट हो गया, कम पैसे मिले, लोग छोड़ देते, इसका कोई रिकॉर्ड रिकॉर्ड नहीं होता था। अब जो है ये होगा कि पहले जनरली क्या होता है कि प्लेसमेंट ये होता है कि अगले साल जो लोग पढ़ाई कंप्लीट किए या थर्ड फाइनल ईयर में है, तो वो लोग है जो कि क्या वो, वो कर सकते हैं, कितने हैं जो कि कितने लोग सेलेक्ट हुए हैं, ये इससे है जो कि प्रभावित होता है। उसके बाद है कि आरपीएफ कांस्टेबल और एएसआई के पदों की भी भर्ती की अधिसूचना है जो कि फर्जी जारी होगी। तो पंचानवे सौ पदों पर बताया जा रहा है आरपीएफ में भी कांस्टेबल साहब, तो ये पूरी तरह फर्जी है। रेलवे द्वारा अधिकार आधिकारिक तौर पर वेबसाइट पर ऐसी अधिसूचना जारी नहीं की है, पूरी तरह फर्जी है। कुछ समाचार इस तरह के विज्ञापन भी छाप रहे हैं और ये जो है आप जो कि प्रेस रिलीज भी हो गया, तो इसको जो है आप ये जो आरपीएफ वाला उसको सही नहीं माने और उस पर है जो कि ध्यान केंद्रित नहीं करें, ये फर्जी है पूरी तरह से। बीस के बाद जारी होगा जेई का मेंस का नोटिफिकेशन जारी होगा। तेईस का है जो कि तिथि घोषित होगी। पहले सत्र के संदिग्ध प्रक्रिया नवंबर के अंतिम सप्ताह शुरू होगी। बीस नवंबर के बाद एनटीए अधिसूचना जारी करेगा। वहीं जेईई मेंस अप्रैल सत्र के लिए आवेदन प्रक्रिया फरवरी 2023 से शुरू होगी। इंजीनियरिंग में नामांकन लेने वाले सभी छात्र जेईई मेंस पंजीयन प्रक्रिया में शामिल हो सकते हैं। जेईई मेन 2023 में प्रश्न पर दो पार्ट में, पार्ट ए में बहुविकल्पीय प्रश्न जबकि पार्ट बी में न्यूमेरिकल वैल्यू के प्रश्न में पार्ट ए अनिवार्य है। प्रत्येक सही उत्तर के लिए चार अंक दिए जाएंगे और जबकि प्रत्येक गलत उत्तर के लिए एक अंक काट दिया जाएगा। पार्ट बी में दस प्रश्नों के लिए पाँच प्रश्नों का ही है जो कि उत्तर देना। सी टी ई टी के लिए नामांकन के लिए आवेदन है जो कि शुरू हो गया है और चौबीस नवंबर तक है जो कि अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। निर्धारित शुल्क का भुगतान है जो कि पच्चीस नवंबर तक किया जा सकेगा।
और बारह सौ रुपया जो कि फीस है जनरल के लिए, एस सी एस टी विकलांग ये सब के लिए जो कि पाँच सौ रुपया, दोनों पेपर के लिए अगर करते हैं तो छः सौ रुपया इन लोगों के लिए है। तो ये पूरा प्रावधान है। सहायक आचार्यों की नियुक्ति प्रक्रिया जो कि तेज हो गई। सृजित जो पचास हज़ार झारखंड में जो है प्राथमिक विद्यालय सहायक आचार्यों के उसमें उनतीस हज़ार एक सौ पचहत्तर पदों की शीघ्र नियुक्ति होगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता अधिसंघ जिलों में आरक्षण का रोस्टर निर्धारण कर दिया गया है। सभी जिलों से आरक्षण रोस्टर क्लियर होने के बाद इस पर जो कि कार्मिक विभाग से स्वीकृति लेने की तैयारी कर चल रही है और झारखंड कर्मचारी चयन आयोग से है जो कि ये बहाली है जो कि होनी है। पहले चरण में पच्चीस हज़ार नौ सौ छियानवे होगी, इसमें ग्यारह हज़ार है जो कि माध्यमिक विद्यालयों के और चौदह हज़ार नौ सौ छियानवे उच्च प्राथमिक विद्यालयों के रहेंगे। विद्यालय में नियुक्ति तीन विषयों में होगी, उच्च प्राथमिक में विज्ञान, गणित और सामाजिक अध्ययन तथा भाषा, इनमें स्नातक प्रशिक्षित सहायक आचार्य की है जो कि नियुक्ति होगी। प्राथमिक विद्यालयों में इंटर प्रशिक्षित सहायक आचार्य की नियुक्ति होगी। इन विद्यालयों में विषयवार नियुक्ति नहीं होती है। और ये जो है इनमें बीस पचास हज़ार जो पद है, बीस हज़ार आठ सौ पच्चीस प्राथमिक है, उनतीस हज़ार एक सौ पचहत्तर उच्च प्राथमिक। पचास हज़ार जो पद सृजित किए गए थे उसकी नियुक्ति प्रक्रिया जो कि काफ़ी तेज चल रही है। और झारखंड से क्या है, शिक्षक नियुक्ति के लिए आज आखिरी दिन है। अगर जो लोग पीजीटी पर शिक्षा स्नातकोत्तर है जो शिक्षक के लिए है जो कि आज ऑनलाइन का अंतिम दिन है, जो लोग नहीं भरे वो फटाफट है जो कि भर ले। और अंतिम तिथि एक नवंबर के मध्यरात्रि तक, चार नवंबर तक शुल्क भुगतान करना है। फोटो हस्ताक्षर है जो कि सात नवंबर तक, नौ से ग्यारह नौ ऑनलाइन अभ्यर्थी नाम है जो कि अशुद्धि कर सकते हैं। और जे एस एस सी के प्लस टू है जो कि इकतीस सौ बीस शिक्षकों की नियुक्ति के लिए प्रक्रिया शुरू किया गया है। तो इन्हीं अपडेट के साथ धन्यवाद।